Hello friends, welcome to my channel. मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि मुझे ऐसा नाजुक टॉपिक पे कोई वीडियो बनाना पड़ेगा, क्योंकि ये इस टॉपिक के पे बात करके अपना सब्सक्राइबर बढ़ाने का या फिर अपने व्यूज़ बढ़ाने का मेरा कोई इरादा नहीं था। लेकिन कल मैंने एक वीडियो देखा एक यूट्यूबर का और देख डेढ़ घंटे का उनका लाइव चैट है और डेढ़ घंटे का लाइव चैट में मैंने सिर्फ पचास मिनट ही देख पाए और मैंने बंद कर दिया क्योंकि it was very irresponsible, insensitive and irritating. पहली बात तो ये वो पहले अनाउंस कर देते हैं कि वो अटैक के बारे में वीडियो करने जा रहे हैं। ओके, तो आ जाना सबको ही, सबको ही आ गए, लेकिन उनके पीछे जो सेटअप है उनका दीवार पे नुसरत फ़तेह अली खान का बड़ा सा पोस्टर लगा है। अब नुसरत फ़तेह अली खान है पाकिस्तानी वोकलिस्ट, चाहे उनका देहांत हो गया हो, लेकिन वो इस नाजुक समय पे उनकी दीवार पे क्या कर रहा है? वो इंटरनल ट्रेटर के बारे में बड़े बड़े बातें कर रहे थे। उन्होंने खुद नहीं देखा कि मैं pulwama attack के बारे में वीडियो बनाने जा रही हूँ और मेरा सेटअप में नुसरत फ़तेह अली खान का फोटो लगा है। पहली बात तो ये। दूसरी बात, पूरा वीडियो में उन्होंने सिर्फ एक ही बात बोला, डोनेट कर दो, कुछ भी डोनेट कर दो। ऐसे बोल रहे हैं जैसे भीख दे रहे। भीख देने की जरूरत नहीं है, हमारा इंडियन गवर्नमेंट है उनकी देखभाल करने के लिए। जिनको डोनेट करना है ना, इंडिया में जितने भी लोग हैं सबको पता है डोनेट कैसे किया जाता है इंडियन आर्मी को। बार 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 एक बात को ऐसे दोहराया गया है। मुझे तो भाई, मुझे पर्सनली लगा कि ये ऐसा लग रहा है कि कोई मदद कर देना, कोई मदद कर देना, मदद कर देना या सम्मान कर देना, कौन सा? ये तो क्या है, बहुत सारी बातें उन्होंने पचास डेढ़ घंटे के वीडियो में बताया है, मुश्किल से मैंने पचास मिनट का देखा है। और एक बात बोला कि जापानियों को इन इन सब चीज़ों से कोई मतलब ही नहीं है, जापानियों को इंडिया और इंडोनेशिया के बारे में कोई फ़र्क ही पता नहीं है, क्योंकि जापानीज़ में इंडो और इंडोनेशिया एक ही होता है। ऐसा थोड़ी ना होता है। और ऊपर से उन्होंने बता भी दिया सेवेंटी परसेंट जापानीज़ को इंडिया और इंडिया इंडोनेशिया के बारे में कोई डिफरेंस पता नहीं है। ऐसे आंकड़े इनको मिलते कहाँ से है जो सेवेंटी परसेंट, उन्होंने सेवेंटी परसेंट जापानीज़ को देखा है या हंड्रेड परसेंट जापानीज़ को देखा है, पता नहीं वो किन किन लोगों से मिलते हैं और किस श्रेणी के लोगों से मिलते हैं। हो सकता है जो यहाँ पे बहुत लोग होते हैं क्लास एट क्लास फाइव तक पढ़ाई लिखाई करके छोड़ देते हैं, हो सकता है उन लोगों को इंडिया और इंडोनेशिया के बारे बारे में डिफरेंस पता नहीं होगा। लेकिन जापान में इंडिया के बारे में बहुत ही बहुत ही हाई रिस्पेक्ट है और वो रिस्पेक्ट ऐसे इंटरनल ट्रेटर तो मैं इनको बोलूँगी जो इतने बड़े लाइव प्लेटफॉर्म पे इतने हज़ारों सब्सक्राइबर्स के सामने इंडिया को इतना नीचा दिखा दिया। इंडिया और इंडोनेशिया के बारे में पता ही नहीं है। टोक्यो जाके देखो, लिटिल इंडिया बना हुआ है वहाँ पे। यहाँ पे यहाँ के सबसे बड़ा सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री का मैक्सिमम इंडियन पॉपुलेशन है। और तो और इन्होंने ये भी बोला, ये तो हद ही हो गई कि मोदी जी को कोई नहीं जानता यहाँ पे, इंडिया को कोई नहीं जानता यहाँ पे।
और जापानी हमारे वहां इन्वेस्ट कर रहे हैं पैसा खा लूटने के लिए। ये सब डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप्स होता है एक कंट्री से दूसरे कंट्री का, इसमें लूटने लुटाने वाली कौन सी बात हो गई? शिंकानसेन का टेक्नोलॉजी हमने खरीदा है जापान से, इसमें जापान ने लूटा कहा हमको? हर कोई अपना चीज बेच, बेचता है तो उसके बदले पैसा तो लेता ही है, इसमें लूट मचाने वाली कौन सी बात? लूट तो सत्तर सालों से मचा हुआ था। कैसे कैसे इरेस्पॉन्सिबल बातें कर रहे थे, इनसेंसिटिव। pulwama attack के बारे में बात करने आए हैं, पीछे नुसरत फतेह अली खान का पोस्टर लगा के, उनको कोई मतलब कोई डिफरेंस ही नहीं पड़ता कि नुसरत फतेह अली खान का पोस्टर लगा है, उनको पता ही नहीं है कि उनके दीवार पे लगा हुआ है। बड़ी बड़ी बातें कर गया, पचास मिनट तक मैंने देखा, उसके बाद I got so irritated. अभी अभी ऑफिस से आई हूँ और मैं पूरा दिन सोची थी कि मैं इनको ये बातें बताऊँ कि नहीं बताऊँ। मैं कोई किसी का नाम नहीं लेना चाहती, I am pretty sure जिनको मुझे ये संदेशा देना था उन तक पहुंच गया है। और तो और इन्होंने वीडियो का शुरुआत ही किया ऐसे, इतनी इतनी उनको इमोशनल अटैचमेंट हो गई है सोल्जर्स पर कि उन्होंने बोला आ, किसी किसी का लाश का टुकड़ा आया है। लाश नहीं होता वो, सोल्जर्स के लाश नहीं आते घर पे, उनके पार्थिव शरीर आता है। हिंदी तो समझ, हिंदी तो रिसर्च करके बात कर लिया होता। इतनी इरेस्पॉन्सिबल और इनसेंसिटिव बातें किया है उन्होंने लाइव चैट पे, और सब्सक्राइबर्स ने किसी ने भी उनको पॉइंट आउट नहीं किया कि उनके दीवारों पे नुसरत फतेह अली खान का फोटो लगा है, किसी को नहीं दिखा। इससे क्या पता चलता है इंडिया में कोई यूनिटी नहीं है या फिर इंडियंस को कोई फर्क ही नहीं पड़ता, क्या पता चलता है इससे? ऊपर से pulwama attack के ऊपर वो वीडियो बना रहे, उसमें धड़ाधड़ गाली बके जा रहे। एक सोल्जर्स को डेडिकेट कर रहा है एक वीडियो, उसमें तो कम से कम गाली मत बको, और लगातार लगातार बोले जा रहा है कुछ भी डोनेट कर देना, कुछ भी डोनेट कर देना। भिखारी समझ रखा है, सबको पता है कैसे डोनेट करते हैं। ये या जापान खु-, खुद को भी नहीं पता कैसे डोनेट करते हैं। ये भी बता देता कि हाँ मैंने लिंक भेज दिया, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आपको, आप जिन, आप लोगों से जितना बन सके कर दो। ये भी नहीं बताया, बोलता है मैं अभी काम से आया हूँ और मुझे, मैं बाद में रिसर्च करूंगा, सर्च करूंगा गूगल पर, देखूंगा कि कैसे पैसे भेजते हैं। I am so I I mean it's very insensitive I must say. And और तो और इंडिया के बारे में भी बोल गए जो बात कि इंडिया में यहाँ इंडियंस को यहाँ, इंडिया को यहाँ कोई नहीं जानता जापान में। India is highly respected in Japan and if you don't know that's your fault. And please don't give such insensitive and irresponsible statements in any of your videos because it's really not acceptable. And I'm pretty sure he owes an apology to every Indian for this irresponsible act and being so insensitive, insensitive towards the soldiers. God, he's so insensitive. ऐसे लोग वो बड़ी बड़ी बातें बोल रहे थे ना वीडियो के अंदर, internal traitor, internal traitor. He is an internal traitor I think.
He owes an apology to everybody. Let's see what he does after this. Jai Hind, Jai Bharat.